श्री गंगानगर में दो साल की मासूम से हैवानियत करने का एक मामला सामने आया है छेरचाड और गंदी हरकत करने वाले 50 साल के शक्स को पुलिस ने उसके ही घर से गरफतार कर लिया है जानकारी के अनुसार शहर की एक कॉलोनी में रहने वाला ये शक्स बच्ची को खेलते समय उठा कर घर ले गया और उससे अश्रील हरकते करने लगा इस दोरान परिजन भी मासूम की तलाश में वहां पहुँच गए परिजनों की सूचना पर पुलिस वहां पहुची तो आरोपी वहां से भागने लगा लेकिन बाद में पुलिस ने शक्स को उसी के घर से ही आपत्ती जनक हालत में गिरफतार कर लिया है परिजनों की शिकायत पर बुधवार को महिला थाने में मामला दर्च कर लिया गया है और पुलिस से पूच्दाश में आरोपी ने गुनाह भी कुबूल लिया है इस पर बाद अनुचनाथ आरोपी तुरुज सानी को गिर्ट तर्किया है अनुचनाथ